नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 6 July 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की जो है 20 सबसे बड़ी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आज की जो पहली ताज़ा खबर है आपके सामने कि अब निजी प्लानर पास करेंगे घरेलू भवनों के नक्शे, इसी सप्ताह हो सकती है अधिसूचना। तो हिमाचल प्रदेश में अब नगर निगमों और town and country planning area में निजी प्लानर ही घरेलू भवनों के नक्शे पास करेंगे। लोगों की आपत्तियों और सुझावों के बाद प्रदेश सरकार ने इसके नियम तय कर दिए हैं। इसी सप्ताह अधिसूचना जारी जो है हो सकती है। व्यावसायिक नक्शे पास करने की शक्तियाँ टाउन एंड कंट्री प्लानिंग विभाग और नगर निगमों के पास ही रहेगी। अगली न्यूज़ आपकी कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति अब तीसरी, पाँचवीं और आठवीं कक्षा में भी फेल होंगे विद्यार्थी। तो हिमाचल प्रदेश के सरकारी निजी स्कूलों में अब तीसरी, पाँचवीं और आठवीं आठवीं कक्षा में भी विद्यार्थी जो है फेल किए जाएंगे। परीक्षा परिणाम के आधार पर ही इन्हें जो है अगली कक्षा में भेजा जाएगा। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में हुए नए प्रावधान को लागू करने के लिए बुधवार को प्रस्तावित कैबिनेट में प्रस्ताव लाया जाएगा। तीनों कक्षाओं के विद्यार्थियों की परीक्षाएं लेने के लिए स्कूल शिक्षा बोर्ड या समग्र शिक्षा अभियान का राज्य परियोजना निदेशालय प्रश्न पत्र तैयार करेगा। उत्तर पुस्तिकाओं की जांच स्कूल और ब्लॉक स्तर पर की जाएगी। इसी शैक्षणिक स्तर से जो है नई व्यवस्था को लागू करने की तैयारी है। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल कामधेनु दूध जो है महंगा, प्रति लीटर दो रुपये बढ़े दाम। तो हिमाचल प्रदेश में जो है वेरका और अमूल के बाद हिमाचल प्रदेश में कामधेनु दूध भी महंगा हो गया है। हितकारी मंच ने प्रति लीटर दो रुपये दाम बढ़ा दिए हैं। यह दूध सूबे के मंडी, बिलासपुर, हमीरपुर, सोलन और शिमला जिले में बिकता है। शिमला जिले को छोड़ अन्य जिलों में अब कामधेनु दूध अड़तालीस के बजाय पचास रुपये प्रति लीटर मिलेगा। शिमला जिले में जो है पहले ही यह दूध बावन रुपये प्रति लीटर बिक रहा है। अगली न्यूज़ आपकी, हिमाचल इस बार लंबी होगी दसवीं कक्षा की मेरिट सूची, फिर रहेगा लड़कियों का दबदबा। तो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से अगस्त सितंबर माह के बाद तैयार होने वाली दसवीं कक्षा के परीक्षा परिणाम की मेरिट सूची इस बार काफ़ी लंबी होगी। पिछले वर्षों में मेरिट लिस्ट 40 से 50 के बीच रहती थी। कोरोना काल में बिना वार्षिक परीक्षाएं दिए तैयार किए गए रिजल्ट में यह मेरिट सूची दो हज़ार सॉरी दो सौ पचास से तीन सौ तक पहुंच सकती है। बोर्ड मेरिट सूची को असंतुष्ट छात्रों की परीक्षाएं होने और उनका रिजल्ट आने के बाद तैयार करेगा।
जानकारी के अनुसार हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की ओर से घोषित रिजल्ट में इस बार मेरिट सूची काफ़ी लंबी होगी। अगली न्यूज़ आपकी, कांगड़ा ब्यास नदी में नहाने उतरे दो युवक लापता। तो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा ज़िले में उपमंडल इंदौर इंदौरा के अंतर्गत पंचायत भोगरवा में ब्यास नदी में नहाने उतरे दो युवक लापता हो गए हैं। देर रात तक तलाशी अभियान चला पर उनका कोई सुराग नहीं लग पाया है। अगली न्यूज़ आपकी कि हिमाचल में एक और कोरोना संक्रमित की मौत, एक सौ अट्ठासठ नए पॉजिटिव केस, सक्रिय केस जो है तेरह सौ सत्तावन हिमाचल में रह चुके हैं। तो हिमाचल प्रदेश में कुल कोरोना संक्रमितों का आंकड़ा जो है दो लाख दो हज़ार आठ सौ पहुँच गया है। इनमें से अब तक जो है एक लाख सतानवे हज़ार नौ सौ तरतालीस संक्रमित ठीक हो चुके हैं। सक्रिय कोरोना मामले जो है तेरह सौ सत्तावन हैं। अगली न्यूज़ आपकी, आईजीएमसी में पूर्व सीएम वीरभद्र सिंह का ऑक्सीजन स्तर घटा वेंटिलेटर पर। करीब ढाई महीने से जो है सूबे के सबसे बड़े स्वास्थ्य संस्थान इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में दाखिल कांग्रेस के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह का सोमवार सुबह जो है ऑक्सीजन स्तर घट गया। डॉक्टरों ने उन्हें वेंटिलेटर पर शिफ्ट कर दिया है। उन्हें सांस लेने में दिक्कत है, फेफड़ों में संक्रमण की शिकायत है। डॉक्टरों ने उनकी दवाइयाँ भी बदल दी हैं। वीरभद्र सिंह के बेटा एवं शिमला ग्रामीण से विधायक विक्रमादित्य ने इसकी पुष्टि करते हुए कि अब उनकी सेहत में सुधार है। दूसरी बार कोरोना पॉजिटिव होने के बाद वीरभद्र सिंह ने महामारी को तो मात दे दी, लेकिन अन्य बीमारियों की वजह से उन्हें अस्पताल में छुट्टी नहीं मिली है। अगली न्यूज़ आपकी, एचपीयू शिमला सात जुलाई से होगी बीएड परीक्षा, सोलह हज़ार प्रशिक्षु देंगे बैठेंगे। तो स्नातक डिग्री कोर्स के फाइनल ईयर के पैंतीस हज़ार छात्र छात्राओं की परीक्षाओं को शुरू करने के बाद अब विश्वविद्यालय बीएड की परीक्षा शुरू करने जा रहा है। इसमें सोलह हज़ार से अधिक प्रशिक्षु अपियर होंगे। इसके साथ ही एमएड और एमए एजुकेशन और इकडोल बीएड ईयर सिस्टम की परीक्षाएँ को जो है सात जुलाई से शुरू करने की तैयारियाँ लगभग पूरी कर दी गई हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि रात को एक बजे लिफ्ट नहीं मिली तो सरकारी बस ही ले गया ट्रक चालक। तो शिमला आने के लिए लिफ्ट नहीं मिली तो शिमला के शोगी का व्यक्ति ज्वालामुखी बस अड्डे में खड़ी देहरा डिपो की बस को ही उड़ा ले गया। यह घटना रविवार देर रात करीब एक से डेढ़ बजे के बीच हुई। आरोपी पेशे से ट्रक चालक है, उसे दारला घाट में गिरफ्तार किया गया। उधर इस बारे में बस अड्डा ज्वालामुखी के उप निरीक्षक अशोक कुमार ने थाने में मामला दर्ज करवाया। डीएसपी तिलकराज ने मामला दर्ज होने की पुष्टि की है। अगली न्यूज़ आपकी, हिमाचल स्कूल शिक्षा बोर्ड 9 जुलाई से होगा आठ विषयों की का जो है टैट, यहाँ देखिए शेड्यूल। तो हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर सुरेश कुमार सोनी ने बताया कि 9 जुलाई से आठ विषयों का टैट का आयोजन होगा। परीक्षा केंद्र या अनुक्रमांक संबंधी किसी भी जानकारी के लिए अभ्यर्थी किसी का किसी भी कार्यालय दिवस को स्वयं या बोर्ड के दूरभाष नंबर जीरो अठारह बानवे चौबीस इक्कीस बानवे पर संपर्क कर सकते हैं। अगली न्यूज़ आपकी, हिमाचल में तीन दिन भारी बारिश का अलर्ट 11 जुलाई तक मौसम रहेगा खराब। तो हिमाचल प्रदेश में मंगलवार को मौसम जो है मिला जुला रहेगा। कुछ क्षेत्रों में हल्की बारिश होने के आसार है। सात से नौ जुलाई तक प्रदेश में अधिकांश क्षेत्रों में भारी बारिश और अंधड़ का येलो अलर्ट है। सोमवार को प्रदेश भर में मौसम साफ़ रहा। ऊना में अधिकतम तापमान उनतालीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज हुआ। अगली न्यूज़ आपकी कि जनता के बीच पैठ बनाए वर्कर जेपी नड्डा ने भाजपा कार्यकर्ताओं को पढ़ाया सियासी सबक। तो भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने हिमाचल प्रदेश भाजपा को राजनीति का पाठ कुल्लू के मनाली स्थित देव सदन में पढ़ाया। राष्ट्रीय अध्यक्ष ने उनचास मिनट की राजनीतिक कक्षा में भाजपा कार्यकर्ताओं को पार्टी और को और मज़बूत करने के लिए जो है टिप्स दिए। अगली न्यूज़ आपकी कि हक के लिए हड़ताल पर जाएगा क्रशर उद्योग संघ, कहा पक्ष विपक्ष की राजनीति का शिकार हो रहा क्रशर उद्योग। तो क्रशर उद्योग संघ ने अपनी मांगों को लेकर संघर्ष को तेज करने का फैसला लिया है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष डिम्पल ठाकुर ने प्रदेश सरकार को चेताते हुए कहा कि यदि उनकी मांगों पर शीघ्र सकारात्मक कदम नहीं उठाया गया तो पूरे प्रदेश में क्रशर उद्योग हड़ताल पर चला जाएगा। अगली न्यूज़ आपकी कि नवंबर तक मिलेगा फ्री राशन, आर्थिक रूप से कमज़ोर लोगों को केंद्र के निर्देशों पर दी जाएगी गेहूँ, चावल। तो जुलाई से नवंबर तक प्रदेश के आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग को निःशुल्क राशन मिलेगा। खाद्य भारतीय निगम की बैठक में इस पर चर्चा की गई। इस दौरान जानकारी दी गई कि भारतीय खाद्य निगम हिमाचल प्रदेश द्वारा राज्य के तीन हज़ार दो सौ अट्ठावन किसानों में से जो है सीधी खरीद के माध्यम से तेरह हज़ार चालीस मीट्रिक टन गेहूँ की खरीद की है, जो कि गत वर्षों की खरीद की तुलना में चार गुना अधिक है। अगली न्यूज़ आपकी कि प्रदेश की मंडियों में पहुँचे सेब के खरीदार, इस बार अच्छी पैदावार, बाहरी राज्यों से आने वाले लोगों का पंजीकरण जरूरी। तो हिमाचल प्रदेश में सेब सीजन की रफ्तार पकड़ते ही खरीदारों की आमद शुरू हो गई है। शिमला सहित पराला फल मंडियों में सेब खरीदार पहुँचे हैं। प्रदेश में इस बार अच्छी पैदावार है। ऐसे में आगामी दिनों के दौरान फल मंडियों में काफ़ी संख्या में खरीदारों के पहुँचने की उम्मीदें लगाई जा रही है। अगली न्यूज़ आपकी कि बहू ने सास पर फेंका गर्म चाय का पतीला। पुलिस चौकी ठाकुरद्वारा के अधीन पराल गाँव में मामूली कहासुनी पर बहू ने सास पर गर्म चाय का पतीला फेंक दिया। इससे महिला की छाती और बाजू जल गई। पुलिस चौकी ठाकुरद्वारा के प्रभारी रूप सिंह ने बताया कि अवतार सिंह पुत्र रसीला राम गाँव वरियाल तहसील मुकेरियां ने शिकायत दर्ज कराते हुए बताया कि उसकी बहन कलशो देवी की शादी रघुवीर सिंह निवासी पराल के साथ हुई है। मेरी बहन अपने परिवार सहित ठीक ठाक ठीक ठाक जीवन जो है बसर कर रही थी। रविवार रात मेरी भांजी ने मुझे फ़ोन कर बताया कि उसकी भाभी ने मामूली कहा सुनी पर जो है मम्मी के ऊपर जो है गर्म चाय का पतीला फेंक दिया। अगली न्यूज़ आपकी कि बैंकों की मनी ट्रांसपोर्टेशन सरकार ने तय किए नियम। तो हिमाचल प्रदेश में बैंकों से मनी ट्रांसपोर्टेशन के लिए जो है सरकार ने नए नियम बनाए हैं।
अगली न्यूज़ आपकी कि प्रदेश में खुलेगा नौकरियों का पिटारा। तो आगामी कैबिनेट बैठक में प्रदेश सरकार नौकरियों का पिटारा खोल सकती है। बिजली बोर्ड और लोक निर्माण विभाग में लंबे समय से रिक्त चल रहे पदों को भरने की कैबिनेट में जो है मंजूरी दे सकती, दी जा सकती है। यह बात वन युवा सेवाएँ एवं खेल मंत्री राकेश पठानिया ने सोमवार को शिमला रवाना होने से पहले हमीरपुर में मीडिया मीडिया से जो है रूबरू होते हुए कही। तो दोस्तों ये थी आज 6 जुलाई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की जो है टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।